दोस्तों, आप ये जो इन्वर्टर देख रहे हो, इस इन्वर्टर ने कस्टमर को बहुत परेशान किया। इसमें दोस्तों जो समस्या आ रही है, दो तीन दिन चलने के बाद इसमें बैटरी लो आ जाता है, यानी कि कंटिन्यू इन्वर्टर ठीक चलता है, दो या तीन दिन बाद इसमें बैटरी लो आने लगता है। कस्टमर ने दोस्तों टोल फ्री नंबर पे कंप्लेंट किया, वहाँ से इंजीनियर आते हैं और जब वो आते हैं तब उस कंडीशन में इन्वर्टर ठीक रहता है, एकदम ठीक चलता है, कोई बैटरी लो नहीं आता। देख के वापस चले जाते हैं, बोलते हैं आपका इन्वर्टर ठीक है, बैटरी में प्रॉब्लम है। कस्टमर का दोस्तों कहना है उसकी बैटरी नई है अभी, उन्होंने तीन या चार महीने पहले अभी बैटरी डलवाई है और जब वो बैटरी लेके जाते हैं दुकान पे तो बैटरी वाला बोलता है कि आपका बैटरी ठीक है, इन्वर्टर में प्रॉब्लम है। तो दोस्तों इसमें जो प्रॉब्लम है मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। कई बार दोस्तों कस्टमर ने दुकान पे भी दिखाया, वहाँ पे भी बोलते हैं आपका इन्वर्टर ठीक है। दोस्तों जब कस्टमर हमारे यहाँ इन्वर्टर लेके आया, हमने भी इसे टेस्टिंग बोर्ड पे चेक किया, कोई समस्या दिख नहीं रही थी। वापस हमने इसे एक बैटरी के साथ कनेक्ट कर लिया, एक डेढ़ डेढ़ घंटे चलने के बाद इसमें समस्या आ गई है। आप देख सकते हैं जैसे अभी हम स्विच को ऑन करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं बैटरी लो का इंडिकेशन आ गया है। और अभी दोस्तों हम आपको बैटरी वोल्टेज भी दिखाएंगे। बैटरी वोल्टेज अभी हमारी, यानी कि बैटरी अभी हमारी चार्ज है, उसके पहले ही यहाँ पे बैटरी लो दिखा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बारह पॉइंट सत्रह के आसपास बैटरी वोल्टेज है और हमारा इन्वर्टर बैटरी लो दिखा रहा है। तो समस्या बहुत छोटी सी है, वो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, लेकिन कई बार ऐसा होता है हम ध्यान नहीं देते। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने इन्वर्टर की कवर को ओपन किया हुआ है और आप देखिए जो बैटरी पॉजिटिव की वायर है ट्रांसफार्मर में गई हुई है, ट्रांसफार्मर से पीसीबी में आई हुई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी तरीके से ढीली है, केवल ये हमारा जैक में फंसा हुआ है, बाकी ये देख सकते हैं आप पूरी तरीके से हिल रहा है, एकदम ढीला है। इसी की वजह से दोस्तों इसमें समस्या आ रही है। मैं अभी आपको इसे निकाल के टाइट करके दिखा देता हूँ। तो हम वायर को निकाल देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हमने वायर को निकाल लिया है, आप देख सकते हैं। और अब जो इसका जैक होगा उसे थोड़ा सा टाइट कर देंगे। अगर आपके पास प्लास है उससे भी कर सकते हो, या फिर नोक वाला प्लास है उससे भी आप थोड़ा सा इसे टाइट कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इसका जैक होगा दोनों साइड से हम थोड़ा थोड़ा दबाएंगे, ज़्यादा जोर नहीं देना, हल्का हल्का सा दबाना है इस पर। और वापस हम फिर से इसे पीसीबी में कनेक्ट कर देंगे। जब भी आप इन्वर्टर में नई पीसीबी डालें तो सभी वायर को और सभी जैक को अच्छी तरीके से चेक कर लें, कोई जैक आपका ढीला नहीं होना चाहिए। अगर दोस्तों यही चीज़ सर्विस इंजीनियर जो घर पे आए थे, पीसीबी चेंज करके गए थे, उन्होंने टाइट करके वायर वगैरह अच्छी तरीके से कनेक्ट किए होते तो इतनी ज़्यादा समस्या कस्टमर को ना झेलनी पड़ती। तो वापस दोस्तों अब हम इसे पीसीबी में अच्छी तरीके से वायर को कनेक्ट कर लेंगे कुछ इस तरीके से, और एक बार फिर से हम इसे कंफर्म करेंगे कि जो इसका वायर है ठीक से कनेक्ट हुआ या नहीं। तो जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं कि वायर हमने अच्छे तरीके से कनेक्ट कर दिया है और वायर को पूरा हिला रहे हैं। देखिए पूरा वायर हिल रहा है, लेकिन जो हमारा जैक है पीसीबी में कनेक्ट है वो नहीं हिल रहा है। पहले हमारा वायर के साथ साथ पूरा जैक एकदम ढीला था, पूरा हिल रहा था। इसी के कारण जब हीट इस पर दोस्तों जब लोड पड़ता था इन्वर्टर पे, वायर हीट करके और बैटरी लो आ जाता था। तो अब हम दोस्तों एक बार इसे फिर से चेक करेंगे, लो, लोड वगैरह अच्छी तरीके से डाल के इन्वर्टर ठीक हुआ या नहीं। आप देख सकते हैं यूपीएस ऑन की एलईडी अच्छी खासी ग्लो कर रही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो अब हम दोस्तों इस पर चार सौ आठ या पाँच सौ आठ जो भी आपके पास लोड है उस पर डाल के एक बार हम क्लियर कर लेंगे फिर से। यहाँ पे हम चार सौ आठ का लोड डालेंगे और अभी भी हम इसको दोस्तों दो घंटे या तीन घंटे तक अभी भी हम इसको चला के देखेंगे, क्योंकि कस्टमर काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गया है। हम ये नहीं चाहते कि कस्टमर को और अब परेशानी झेलनी पड़े। यहाँ पे आप देख सकते हैं चार सौ आठ का हमने लोड डाल दिया है दोस्तों। अच्छा खासा हमारा इन्वर्टर चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है और अब कोई लो बैटरी नहीं आ रहा है। यहाँ पे मैं अभी आपको डिस्प्ले पे दिखा देता हूँ। दोस्तों ये वीडियो डालने का हमारा कोई मकसद नहीं था, लेकिन हमने सोचा शायद ये वीडियो आपके काम आ जाए। जो भाई लोग हमसे नए जुड़े हैं उनके लिए ये वीडियो काफ़ी अच्छा है। अगर दोस्तों हमने भी तुरंत चेक करके कस्टमर को इन्वर्टर वापस कर दिया होता तो शायद ये कस्टमर ये इन्वर्टर रख के नया इन्वर्टर ले लेता। तो वीडियो दोस्तों अगर आपको पसंद आई हो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank.